नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चावल के बारे में कि चावल क्या paralysis का पेशेंट खा सकता है या नहीं। इस वीडियो को मुझे इसलिए बनाना पड़ रहा है क्योंकि जब भी हम अपनी ओपीडी में paralysis के पेशेंट देखते हैं तो ऑलमोस्ट 80% पेशेंट का एक सवाल ज़रूर होता है और वो हमसे ज़रूर पूछता है कि डॉक्टर साहब क्या मैं चावल खा सकता हूँ या नहीं खा सकता। अक्सर उनके साथ जो आए होते हैं वो भी कह रहे होते हैं कि डॉक्टर साहब इनको मना कर दो कि ये चावल ना खाएं। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो होती हैं चावल को लेके paralysis पेशेंट के माइंड में चल रही होती हैं, तो उसे क्लियर करना सभी के लिए ज़रूरी होता है कि आप लोगों को माइंड क्लियर हो कि इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान है अगर हम चावल खाते हैं तो। तो पहले हम चावल को समझने की कोशिश करते हैं कि चावल जो होता है वो ऑलमोस्ट 80% जो लोग होते हैं वो ज़्यादा खाते हैं, रोटी कम खाते हैं, चावल ज़्यादा खाते हैं। अगर हम इंडिया से बाहर चले जाएं तो मेन डाइट चावल ही होती है, खासकर अपनी ईस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर, जैसे जापान हो गया, अपना इंडोनेशिया हो गया, वहाँ पर रोटी नहीं खाई जाती, वहाँ पर ब्रेड खाई जाती है या फिर चावल खाए जा रहे होते हैं। तो चावल जो होता है वो किसी भी टाइप का नुकसान नहीं पहुँचाता उन लोगों को जिन्होंने पूरी ज़िंदगी चावल ही खाया है। अगर किसी इंसान को जो चावल खाता आ रहा है, मैं उसे बोलूँगा कि आपने चावल नहीं खाना, आप रोटी खाना शुरू करो, तो उस पेशेंट को गैस, एसिडिटी, पेट में दर्द, लूज मोशन सब कुछ शुरू हो जाएगा। मगर अगर मैं इसी तरह से जो रोटी खाने वाले लोग हैं, जैसे नॉर्थ इंडिया में रोटी ज़्यादा खाई जाती है, उनको बोलूँ कि आपने सिर्फ चावल खाना है, तो उनका उनको सेटिस्फेक्शन नहीं लगती, उनको वो अच्छा नहीं लगता कि मेरा पेट भर गया, उनको फीलिंग नहीं आती, क्योंकि चावल पचने में बहुत फास्ट होता है, जल्दी पच जाता है। जल्दी पचने की वजह से पेट जल्दी खाली हो जाता है और पेशेंट को कभी भी सेटिस्फेक्शन नहीं लगती। इसलिए नॉर्थ इंडिया में अगर कोई चावल खा रहा है तो साथ में आधी एक रोटी वो ज़रूर खाता है, क्योंकि वो उसके लिए ना नॉर्मल चीज़ है। तो आपको समझना पड़ेगा कि आपकी डाइट क्या रही है मेनली। अगर आप राइस ज़्यादा खाते रहे हैं तो आप राइस खाइए, कोई नुकसान नहीं होता राइस खाने से किसी paralysis पेशेंट में। और अगर आप चावल नहीं खाते, आप रोटी ज़्यादा खाते हैं, तो आप रोटी खा सकते हैं, रोटी खाने से कोई नुकसान नहीं होता किसी paralysis पेशेंट को। पर अगर चावल के साथ एक सावधानी हमें रखनी पड़ती है कि चावल हमें बासा नहीं खाना होता। अगर चावल मैंने कल बनाया था और मैंने अगले दिन उसमें दही ऐड कर दी तो दही चावल बन जाता है, जिसे अब साउथ इंडिया में बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। ये जो हम खाते हैं दही चावल और चावल इसमें बासा इस्तेमाल किया जाता है, उससे दिक्कत होती है, उससे ज़्यादा परेशानी बढ़ जाती है एक paralysis पेशेंट में। तो हमने बासा चावल अवॉइड करना है। ताज़ा अभी बना हुआ है, अभी कुकर से निकला हुआ, अभी कुक किया हुआ चावल आपको नुकसान नहीं करेगा। जिन पेशेंट को डायबिटीज़ की दिक्कत है उनको चावल वैसे भी बंद किया जाता है, मना किया जाता है। तो उनको हम क्या कह सकते हैं कि अगर आपकी शुगर कंट्रोल में रह रही है तो आप चावल लो, चावल को कुक करो, तो जो मांड आती है ना उसे उतार दो। तो उस मांड क्या होती है, वो स्टार्च होती है। चावल के अंदर जो स्टार्च है अगर निकल जाएगी तो उसका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, यानी वो हमारे ब्लड में कितनी शुगर देगी, वो डाउन हो जाता है, जिसकी वजह से शुगर की पेशेंट को भी दिक्कत नहीं होती चावल खाने से।
मगर शर्त यही है कि डायबिटीज़ कंट्रोल में हो। तो चावल आप लोग लीजिए, बस आपने ध्यान के रखना है कि साथ में कुछ भी खट्टा नहीं खाना, और खासकर जब आप हमारी मेडिसिन साथ में ले रहे होते हैं। खट्टे खाने से कोई नुकसान नहीं होता किसी paralysis पेशेंट को, बट जब आप खटाई खाते हैं मेडिसिन के साथ और खासकर sai sanjivani की मेडिसिन के साथ, तो मेडिसिन को काम नहीं करने देती खटाई। तो आप दही नहीं खा सकते, अचार नहीं खा सकते, सॉस, केचप, जैम, ये जितनी भी खटाई वाली चीज़ें होती हैं ये सारी की सारी पूरी तरह से बंद कर दी जाती है जब आप sai sanjivani का ट्रीटमेंट ले रहे होते हो। अगर आप ट्रीटमेंट नहीं ले रहे तो आप खट्टा भी खाओगे तो आपकी बॉडी को कोई नुकसान नहीं होगा। अब एक paralysis पेशेंट के लिए सिर्फ चावल से काम नहीं बनता। अगर हमने पेशेंट को ठीक करना है तो उसको एक्सरसाइज चाहिए, उसको एक सही डाइट चाहिए, उसे एक सही प्रोग्राम चाहिए जिसके अंदर वो फॉलो कर कर अपने आप को रिकवर करे। तो अब मैं जाने से पहले चाहता हूँ कि आप एक पेशेंट, paralysis के पेशेंट की वीडियो देखिए कि किस तरह से इंप्रूवमेंट आती है। और इस चैनल के ऊपर जितनी बाकी वीडियोस हैं डाइट को लेकर, एक्सरसाइज को लेकर, उनको गो थ्रू कीजिए, जिससे आपका माइंडसेट होगा कि आपको अपने साथ क्या करना है। अगर आप बहुत लंबे टाइम से paralysis के पेशेंट हैं और निराश हो रहे हैं कि आप ठीक नहीं हो सकते, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमियों में से एक है। आप इस चैनल पे बाकी पेशेंट की जो वीडियोस डली हुई हैं वो टेस्टिमोनियल्स हैं, आप उनको जाके देखेंगे तो समझ में आएगा कि paralysis में पहले महीने से ही हम आराम लेकर आ सकते हैं अगर हमें सही चीज़ें पता है, चाहे वो डाइट है, चाहे वो एक्सरसाइज है, चाहे वो सही मेडिसिन हैं। ब्रेन को नुकसान हुआ था, ब्रेन की भरपाई कैसे होती है, सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप कलेक्ट करो। कोई भी डाउट है, कुछ भी पूछना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन है, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो, हमारे डॉक्टर से बात कर सकते हो। नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज हमारे साथ paralysis के पेशेंट हैं प्रवीण शर्मा जी। प्रवीण शर्मा जी करनाल में रहते हैं और इनको लास्ट मंथ तेरह तारीख को paralysis हुआ था, जिसके अंदर इनकी लेफ्ट लेग के अंदर जो मूवमेंट थी वो कम्प्लीटली चली गई थी। प्रवीण जी की मेरे ख्याल से फैमिली मेम्बर्स हमारे पास आते हैं तो उनको वहाँ से रेफरेंस मिली और ये आए हमारे पास, और विद इन टू थ्री डेज़ ये जो नॉर्मल वॉक इनकी स्टार्ट हो गई। तो ज़्यादा बात ना करते हुए मैं चाहता हूँ कि हम चलते हैं प्रवीण जी के पास और उनसे उनका एक्सपीरियंस पूछते हैं। तो प्रवीण जी, आपको ये हुआ कब था?
मुझे मुझे नवंबर फोर्टीन को। थर्टीन को।
थर्टीन नवंबर को हुआ था।
हाँ जी हाँ जी।
और क्या कंडीशन थी उस दिन?
माइनस ज़ीरो कंडीशन थी।
माइनस ज़ीरो कंडीशन थी।
जैसे ना माइनस ज़ीरो हो जाता है ना टेम्परेचर हो जाता है।
हाँ,
मतलब इतनी बुरी कंडीशन थी कि मैं उसको माइनस इससे नीचे कोई फिगर नहीं थी कि मैं दे नहीं पा रहा था।
चल पा रहे थे?
बिल्कुल नहीं।
हाथ ठीक थे?
हाँ ठीक थे पर हाँ जी हाँ जी वीकनेस थी।
वीकनेस थी एक हाथ में? बोलना ठीक था?
बोलना ठीक था जी।
बोलना ठीक था। तो आपको यहाँ का एड्रेस किसने बताया था sai sanjivani का, पहले तो ये बताओ।
देखो इस sai sanjivani का एड्रेस मुझे मेरे घर से मिला। मेरे छोटे भाई की वाइफ को पैरालाइज हुआ पिछले दो तीन साल पहले।
अच्छा।
उस समय वो बिल्कुल बेड पे थी, हम स्ट्रेचर पे लेकर आए थे।
अच्छा।
पर आज वो अपने आप चल रही हैं, अपने परिवार को संभाल रही हैं।
एक ही फैमिली में दूसरा पर्सन था जिनको paralysis हो रहा था।
हाँ जी हाँ जी हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
तो आप मेरे पास कब आए थे
मैं आपके पास फिफ्टीन में,
और ठीक कितने टाइम में हो गए?
सेवनटीन में मैं दो दिन मतलब सेवनटीन को मैं वॉक करता था अकेला, जैसे जबकि मैं पहले बाथरूम लैट्रिन के लिए मुझे सहारा चाहिए था, बच्चों के साथ चल जाता था, पर सेवनटीन से मैं शाम को इवनिंग वॉक पे, मॉर्निंग वॉक पे जाता था खुद से।
हम्म। हम्म। अच्छा, और आज की डेट में क्या कंडीशन है एक महीने बाद?
जी। Ninety nine point nine percent okay.
और तो बाकी जो paralysis पेशेंट्स होते हैं उनको क्या एडवाइस करना चाहोगे?
मैंने तो एड्रेस दिया,
<laughs>
एक होता है एडवाइस देना, एक होता है एड्रेस देना। मैं तो एड्रेस दिया कि आप यहाँ जाओ, एडवाइस तो है कि आपकी मर्जी आप जाओ या ना जाओ, वो होती है एडवाइस।
हाँ हाँ।
एक होता है एड्रेस, भाई यहाँ आपको कंफर्म जाना है।
अच्छा, तो अब चलने में कोई दिक्कत?
नहीं, चलने में कोई दिक्कत नहीं है।
सारी चीज़ें ख़त्म हो गई, हंड्रेड परसेंट पूरा?
Hundred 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 Percent
hundred percent. चलिए ठीक है। ओवरऑल एक्सपीरियंस कैसा रहा sai sanjivani का?
बहुत बढ़िया रहा। अगर उसको परसेंटेज में काउंट करें हंड्रेड परसेंट रहा। और मैं तो अगर इस वीडियो, इस इंटरव्यू को अगर कोई देखता है ना जी, तो मैं उसे ये बोलूँगा कि विश्वास नहीं, अंध आँख बंद करें, अंधविश्वास करके चलिए आप। एक होता विश्वास करना, एक होता, एक होता फेथ, एक होता ब्लाइंड फेथ।
चलिए,
मैं तो ब्लाइंड फेथ कहता हूँ कि ब्लाइंड फेथ करना चाहिए। मैंने ब्लाइंड फेथ किया और आज आप सबके सामने हूँ। और शायद ये इसे जादू कह सकते हैं हम। इस एक्सपीरियंस को अगर हम सेकंड नाम देना चाहिए तो ये जादू है।
जादू नहीं है क्योंकि हम बहुत जल्दी स्टार्ट किया था हमने ट्रीटमेंट, क्योंकि एक ही दिन हुआ था, इस वजह से रिकवरी उतनी ही फास्ट होगी।
हाँ जी, हाँ जी। मैंने इतनी रिकवरी जो मैंने फील की है sai sanjivani में आके, इतनी रिकवरी मैंने कभी किसी से सुनी नहीं है कि किसी हॉस्पिटल में जाके और उन्होंने कहा जी आप वहाँ चले जाओ, उस ट्रीटमेंट में आपको होगा, ऐसा तो मैंने सुना नहीं है, पर यहाँ देखा है।
हम्म। नहीं, एक्चुअली क्या होता है कि जब ब्रेन के अंदर कभी भी ऐसा कोई दिक्कत होती है तो उसमें टाइम बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जितनी जल्दी हम सही ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं उतनी ही फास्ट हमें रिकवरी देखने को मिलती है। ऐसा नहीं है कि लेट केसेस में नहीं देखने को मिलती।
हाँ जी, हाँ बिल्कुल।
अगर पेशेंट अपनी मेहनत करने को तैयार है, विल पावर रखता है और ये माइंड में माइंड में डाल लेता है ना,
पर डॉक्टर साहब कोई, मेरा मानना ये है कि कोई चीज़ तब ख़त्म होती है जब हम उसे स्टार्ट करते हैं।
स्टार्ट भी होते हैं। और इसमें ना जब तक आपके पास खुद की इच्छा ना हो ठीक होने की, कोई डॉक्टर आपकी मदद नहीं करता।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो आप जो paralysis में अपंगता आती है, हाथ नहीं चल रहा, पैर नहीं चल रहा, उसे आदत मत बनाओ, उस पर निराश मत हो। अगर आप ठीक होना चाहते हो तो ठीक करने के तरीके बहुत सारे हैं, हम आपके साथ हैं, हिम्मत आपने नहीं हारनी। अब इसी के साथ आपसे में चलने की आज्ञा चाहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।